नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel GS study point पे। आज हम देखेंगे GEOGRAPHY OPTIONAL के बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक को, सागरीय संसाधनों का वर्गीकरण, यानी कि जो महासागर या फिर सागर में संसाधन हैं तो उन संसाधनों का हम वर्गीकरण करके देखेंगे कि किस किस प्रकार के जो है सागरों से जो है संसाधनों की प्राप्ति हमें होती है। तो बहुत ही इम्पोर्टेंट है क्योंकि इसका जो है लाभ जो है अर्थव्यवस्था में बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है, क्योंकि सागरों से प्राप्त संसाधन जो है बहुत ही ज़्यादा मात्रा में अवेलेबल हैं, ठीक है, क्योंकि महासागर बहुत ही विस्तृत हैं पूरे महासा मतलब पृथ्वी पर, ठीक है। तो इस दृष्टि से जो है सागरीय संसाधन जो है बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं, क्योंकि आपको पता है जो पृथ्वी पे जो स्थल भाग है वहाँ पे जो है संसाधनों का तो बहुत ज़्यादा दोहन किया जा चुका है, ठीक है। अब जो संसाधन जो है लगातार धीरे धीरे क्या हो रही है, उनकी कमी हो रही है, ठीक है। तो लेकिन मानव की आवश्यकताओं को पूरा करना है तो हमें अब सागरों की ओर देखना पड़ेगा। क्यों? सागर क्या है, पूरी जो पृथ्वी है उसका जो है दो तिहाई हिस्सा जो है वो सागरी भाग पे फैला हुआ है, ठीक है, और एक तिहाई हिस्सा क्या आपका स्थलीय भाग है। तो सागर जो है बहुत ज़्यादा मात्रा पे जो है बहुत ही विस्तृत क्षेत्र पे फैले हुए हैं, तो संसाधन भी जो है उतने ही अधिक होने की संभावना है, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं सागरी संसाधन जो होते हैं, तो इनको हम मुख्य रूप से जो है तीन रूपों में बांट सकते हैं, ठीक है, तीन भागों में बांट सकते हैं। पहला क्या आपका है जैविक संसाधन, ठीक है, जैविक नाम से ही लग रहा है क्या, जिसमें जान है, ठीक है, तो जैविक संसाधन हो गया। दूसरा क्या हो गया आपका खनिज संसाधन हो गया, यानी कि जो महासागर में जो खनिज हैं उपस्थित उसकी बात हो रही है यहाँ पर है, ठीक है। तीसरा क्या आपका ऊर्जा संसाधन, यानी कि जो महासागर से जो ऊर्जा हमें प्राप्त हो सकती है उसको, वो भी क्या हमारे लिए संसाधन है, ठीक है। तो तीसरा आपका क्या वर्गीकरण हो गया, ऊर्जा संसाधन, ठीक है। चलिए जैविक संसाधन में देख लेते हैं। तो जैविक संसाधन में हम इसको दो भागों में बांट सकते हैं। पहला क्या आपका खाद्य, ठीक है, खाद्य संसाधन ऐसे हैं संसाधन जिसको मानव जो है खाद्य के रूप में जो है प्रयोग कर सकता है, ठीक है। मानव हो गया, अभी पशु हो गए, तो उनको खाद्य के रूप में अगर ये हैं तो उसको हम क्या बोलेंगे, खाद्य संसाधन, ठीक है, जैविक में। फिर दूसरा इसमें पार्ट कौन सा आएगा, अखाद्य। ऐसे जैविक तो हैं वो, ठीक है, जीवों से बने हुए हैं, किंतु उनको खाया नहीं जा सकता है, जैसे आपका प्रवाल हो गया, सीप हो गया, ठीक है। फिर खाद्य में क्या हो सकता है, खाद्य में हम दो वर्गों में बांट सकते हैं। पहला हो गया आपका जंतु संसाधन, ठीक है, और दूसरा क्या होगा पादप संसाधन, यानी पेड़ पौधे जो होते हैं, ठीक है। तो जंतु संसाधन में क्या हो सकता है, जैसे मछली हो गया, झींगा हो गया, केकड़ा हो गया, जंतु प्लैंकटन हो गया, ठीक है। तो ये सारे किस, किस में आएंगे, जंतु संसाधन में आएंगे, ठीक है। पादप में क्या आएगा आपका, पादप प्लैंकटन आ जाएगा, ठीक है, पादप प्लैंकटन हो गया, सागरी पौधे या फिर घास वगैरह जो होती है, ठीक है, ये भी जो है इसमें शामिल होते हैं पादप संसाधन में, ठीक है। फिर देख लेते हैं खनिज संसाधन की बात कर लेते हैं। तो खनिज संसाधन में किस तरह के खनिज मिल सकते हैं अंकल? तो पहला जो है वर्गीकरण है क्या, सागरीय जल में घुले हुए खनिज, यानी कि ऐसे खनिज जो सागर है यानी महासागर है उसमें जो, जो घुला हुआ है, घुली हुई अवस्था में जो खनिज पाए जाते हैं तो उसको क्या बोलेंगे, सागरीय जल में घुले हुए खनिज। फिर दूसरा क्या हो सकता है, महाद्वीपीय मगन तट, यानी जो कॉन्टिनेंटल सेल्फ हो गया, साथ में क्या है मगन ढाल, यानी कि कॉन्टिनेंटल स्लोप, यानी कि जो महाद्वीपीय मगन तट हैं और मगन ढाल पर जो निक्षेपित खनिज हैं, ठीक है, तो वो हो गए एक। फिर तीसरा क्या, गहरे सागरी निक्षेप, यानी जो गहरे जो सागरी भाग हैं वहां पे जो डिपॉजिट किए हुए हैं वो हो गए खनिज, ठीक है। अगला वर्गीकरण क्या है आपका, सागरी तली के खनिज, यानी कि जो ओशन बॉटम है उसके अंदर ड्रिल करके, यानी उसकी माइनिंग करके अगर हम निकालेंगे, सागर के तल के नीचे जाएंगे, ठीक है, ओशन फ्लोर जो है बेड है, ओशन बेड है, उसके नीचे हम ड्रिल करके जो निकालते हैं सागरी तली के खनिज बोलते हैं, जैसे गैस वगैरह निकाली जा रही आज है, ठीक है, तो जो नेचुरल गैस आजकल ड्रिल करके निकाली जाती है, ठीक है, साथ में जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स निकाले जाते हैं ड्रिल करके, वो सारे किस में आएंगे, सागरी तली के खनिज में आएंगे, ठीक है। फिर देख लेते हैं ऊर्जा संसाधन की बात कर लेते हैं। तो ऊर्जा, अब हमको महासागरों से किस तरह की ऊर्जा मिल सकती है, तो पहला आपकी कौन सी ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा, यानी कि टाइडल एनर्जी होती है, ज्वारीय ऊर्जा, ठीक है। ये तो आपको पता भी होगा कि ज्वारीय ऊर्जा क्या होती है, ठीक है। दूसरी है आपकी तरंग ऊर्जा। तो तरंग ऊर्जा भी हम हमें पता है जो महासागर में जो है लहर जो होती है वो तरंग के रूप में ऊपर नीचे होती रहती है, उससे भी हम जो है ऊर्जा प्राप्त कर सकते हैं। अगला है ओटेक। तो ओटेक एक टेक्नोलॉजी है जिससे जो है हम महासागरों से ऊर्जा प्राप्त करते हैं। इसका नाम क्या है, full form ocean thermal energy conversion, ठीक है, इसको हम अभी आगे देखेंगे डिटेल में, ठीक है। और चौथा आपका क्या है, मीथेन हाइड्रेट। तो मीथेन हाइड्रेट भी है, ये भी ऊर्जा का एक स्रोत है, ठीक है। तो ये मुख्य रूप से आपका वर्गीकरण हो गया है, ठीक है। अब हम इस वर्गीकरण को जो है देखेंगे डिटेल में। आपको अपना शॉर्ट नोट जरूर बना के रखना चाहिए ताकि क्या है एग्जाम हॉल में जाने से पहले आप जो है क्विक रिवीजन कर सके अपना, ठीक है। आपका पढ़ा, अगर एग्जाम से पहले आप पढ़ करके कुछ गए हैं तो निश्चित अगर क्वेश्चन अगर आएगा तो आप बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस वहाँ पे करेंगे। तो आप ये शॉर्ट नोट जरूर बना के रखिए अपने एग्जाम हॉल में जाने से पहले और इसको अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। अब इसको डिटेल में देख लेते हैं, वहाँ पे डिटेल में पढ़ेंगे हम। तो अगर आपको ये आपका फ्लो चार्ट अगर आपको याद है, ठीक है, तो फ्लो चार्ट से आप आसानी से लिख सकते हैं, ठीक है। और ये आपका जो है बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है क्योंकि व्यवहारिक है, अप्लाइड है, और वैसे भी संसाधनों की बहुत ही मारा मारी चल रही है, ठीक है। तो ऐसे में जो है संसाधन जो है, संसाधन का जो टॉपिक है वो बहुत ही महत्वपूर्ण होता है आपके परीक्षा की दृष्टि से, ठीक है। चलिए देख लेते हैं अब इसको डिटेल में थोड़ा।
अब देखिए यहाँ पे हम वही जो भी हमने देखा था, अब इसको हम डिटेल में देखेंगे। तो वही लिखा यहाँ पे सागरीय संसाधनों का जो वर्गीकरण है, हमने वही देखा था, जैविक संसाधन हो जाएगा, खनिज संसाधन हो जाएगा और ऊर्जा संसाधन हो जाएंगे, ठीक है। अब जैविक संसाधन में देख लेते हैं तो सागरीय जैविक संसाधन को जो है दो मुख्य भागों में बांटा सकता है। पहला खाद्य हो गया, दूसरा अखाद्य हो गया। खाद्य संसाधन में क्या देखेंगे हम, दो भागों में होते हैं। पहला हो गया आपका जंतु संसाधन। जंतु संसाधन में क्या कौन से कौन से होते हैं, जीव जंतु होते हैं जिनको खाने के रूप में प्रयोग करते हैं, जैसे मछली हो गया, झींगा हो गया, केकड़ा हो गया, साथ में जो जंतु प्लैंकटन होते हैं उनको, ठीक है। फिर पादप संसाधन में कौन से आएंगे आपके, जो पादप प्लैंकटन होते हैं, ठीक है, और सागरी पौधे हो गए। फिर अखाद्य में संसाधन में कौन से होंगे, जो प्रवाल हो गई आपकी और सीप हो गई, तो इसको किसमें शामिल किया जाता है, अखाद्य में, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं। आगे हम देखेंगे जो हम अगला वर्गीकरण है आपका है, अब इसको डिटेल में हम पढ़ लेंगे, थोड़ा वहां पे लिखेंगे अगर क्वेश्चन आता है, ठीक है। लॉन्ग में आएगा तो ज़्यादा लिखेंगे, कम आएगा छोटे शॉर्ट में आएगा तो हम थोड़ा लिखेंगे, ठीक है। तो आप अपने आप से उसको एडजस्ट कीजिएगा एग्जाम हॉल के अंदर, ठीक है। तो वही लिखा हुआ है, सागरी खाद्य संसाधनों का अत्यधिक महत्व है, ठीक है। इनका प्रयोग जो है मानव आहार के रूप में, तो पहली बात क्या हो गई, जो ह्यूमन के लिए खाना है, मानव के लिए आहार के रूप में, ठीक है, तथा जंतुओं को उसका आहार के रूप में, यानी जो एनिमल्स हैं उनके भी लिए भी आहार प्राप्त किया जा सकता है, ठीक है, यानी कि जानवरों के लिए चारे की व्यवस्था जो हो सकती है, ठीक है। सागरी जीव जंतु जो है विशेषतः मछली, यानी सागरी जीव जंतु में सबसे ज्यादा विशेष कौन है, मछली है। उसमें सबसे ज्यादा क्या पाया जाता है, प्रोटीन पाया जाता है, ठीक है। प्रोटीन युक्त जो है खाद्य पदार्थ है, ठीक है। इसमें सही मात्रा में नहीं, मछली होती है उसमें सही मात्रा में क्या मिलता है आपको, एमिनो एसिड मिलते हैं, ठीक है। और साथ में विटामिन बी ट्वेल्व मिलता है आपका। कोलेस्ट्रॉल जमने वाली वसा की मात्रा इसमें क्या होती है, साथ में कम होती है, ठीक है। यानी कि जो मछली होती है उसमें प्रोटीन ज़्यादा मात्रा में होता है, एमिनो एसिड मिलता है और विटामिन बी ट्वेल्व पाया जाता है। और कोलेस्ट्रॉल कोलेस्ट्रॉल जो होता है उसको जमने वाली जो है वसा, यानी कि उसको कोलेस्ट्रॉल जमने वाली वसा जो है कम मात्रा में होती है। तो ये हमारे लिए बहुत ही अच्छा होता है एक खाद्य के रूप में, ठीक है। फिर शीतोष्ण कटिबंधीय भागों में मुख्य मत्स्य क्षेत्र पाए जाते हैं। आपको पता है जहाँ पे जो है धाराएं मिलती हैं वहाँ पे क्या है, सबसे अच्छे जो है मत्स्य क्षेत्र पाए जाते हैं, ठीक है। वर्तमान में विश्व में जो है चीन मत्स्य उत्पादन में कौन से स्थान पे है, प्रथम स्थान पर है, ठीक है। और प्रमुख मत्स्य उत्पादक देशों में जो है चीन के अतिरिक्त और जो कौन कौन से देश हैं, जापान हो गया, भारत भी हो गया, ठीक है, दक्षिण कोरिया हो गया, पेरू है, नॉर्वे है, ग्रेट ब्रिटेन हो गया, ठीक है, और डेनमार्क हो गया। ये क्या है, मुख्य जो है मछली का उत्पादन करने वाले देश हैं, ठीक है। अब आपको पता है विश्व की लगातार क्या हो रही है, जनसंख्या बढ़ रही है, तो ऐसे में क्या है, खाद्य सुरक्षा स्थापित करने के लिए हमें क्या है, अपने अल्टरनेट यानी कि विकल्पों की क्या करनी पड़ेगी, खोज करनी पड़ेगी, ठीक है।
तो जो महासागरों से मिलने वाले जो खाद्य पदार्थ हैं वो एक अच्छा स्रोत हो सकते हैं। तो वही लिखा हुआ है कि विश्व की बढ़ती जनसंख्या के कारण, ठीक है, खाद्य पदार्थों की मांग क्या हो रही है, दिन पर दिन बढ़ रही है, ठीक है। तो भविष्य में क्या होगा, भविष्य में खाने की कमी ना हो इसके लिए क्या है, हमें महासागरों से जो है खाद्य प्राप्त करना पड़ेगा, ठीक है। तो वही लिखा है भविष्य में स्थल भाग से जो है, यानी जो अभी स्थलीय भाग से जो उत्पादन हो रहा है, स्थल भाग से जो खाद्य की आपूर्ति करना जो है संभव नहीं होगा, ठीक है। अतः सागरीय खाद्य संसाधनों का विकास किया जाए, ठीक है, ताकि न केवल मात्रात्मक रूप में भोजन सुरक्षा प्राप्त हो, ठीक है। मात्रात्मक का रूप मतलब ये है कि आपको खाना तो मिल रहा है लेकिन जो चाहिए क्वालिटी वाला वो खाना नहीं मिल रहा है, प्रोटीन चाहिए वो नहीं मिल रहा है, ठीक है, अमीनो एसिड चाहिए वो नहीं मिल रहा है, विटामिन चाहिए वो नहीं मिल रहा है, खाना मिल रहा है बस केवल है, यानी कि हमें जो है गुणवत्ता युक्त तो खाना चाहिए, ठीक है। तो वही लिखा हुआ है ताकि ना केवल मात्रा मात्रात्मक रूप से भोजन सुरक्षा प्राप्त हो बल्कि गुणात्मक रूप से जो है खाद्य सुरक्षा प्राप्त हो। क्यों? क्योंकि जो सी फूड होते हैं उसमें जो है प्रोटीन वोटीन की बहुत ही अच्छी मात्रा होती है, विटामिन की अच्छी मात्रा होती है और साथ में जो है अमीनो एसिड्स वगैरह भी अच्छी मात्रा में पाया जाता है, ठीक है। तो जो हेल्थ के लिए अच्छा होता है। विश्व के जो अनेक देशों में जो है सागरीय कृषि महत्वपूर्ण बनती आ रही है, जैसे जापान हो गया आपका, ठीक है, अमेरिका हो गया, ब्रिटेन हो गया, वहाँ पे क्या है समय के साथ क्या है सागरीय कृषि जो है बहुत ही महत्वपूर्ण हो रही है। सागरीय कृषि को जो है जल कृषि का ही एक रूप मानते हैं, यानी जो सागरीय कृषि होती है वो क्या है, एक जल कृषि जो होती है वही होती है, ठीक है। इसके अंतर्गत क्या होगा, सागरीय भाग में जो यानी कोस्टल एरिया होंगे, ठीक है, सागरीय भाग में कुछ खास विधियों का जो है प्रयोग कर फसल उत्पादन के प्रयास तथा सागरीय जंतुओं के प्रजनन व उत्पादन में वृद्धि कर उसे एक आर्थिक व्यवसाय के रूप में विकसित करने का प्रयास किया जा रहा है, ठीक है। यानी कि वहाँ पे खेती भी करेंगे, साथ में खेत में जो है मछली का भी उत्पादन करेंगे, तो इससे जो है आर्थिक रूप से जो है वृद्धि होगी और आर्थिक व्यवसाय के रूप में जो है एग्रीकल्चर को जो है प्रमोट किया जा रहा है वहाँ पर, ठीक है। आगे देख लेते हैं, जापान में जो है टेक्निक है ओयस्टर कृषि, ओयस्टर कृषि। तो अपना अगर आंसर लिखेंगे, अगर वहाँ पे एग्जाम्पल डालेंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा आपके को प्रश्न के लिए, ठीक है। तो जापान में ओयस्टर कृषि जो है प्राचीन काल से ही वहाँ पे चली आ रही है, ठीक है, वहाँ पे यानी कि जल कृषि की जा रही है, कहने का मतलब, ठीक है। यूएसए के तटीय भाग तथा फ्रांस के जो तटीय भाग में डीप ओयस्टर कृषि जो है काफ़ी प्रचलित है। तो यहाँ पे कौन सी यूएसए और जो फ्रांस का एरिया है वहाँ पे कौन सी कृषि हो रही है, डीप ओयस्टर कृषि जो है काफ़ी जो है प्रचलित है, ठीक है।
यूएसए में पंपानो हो गई एक मछली की जो प्रजाति है, ठीक है, पंपानो, सार्डाइन हो गई और मैकरेल हो गई, ठीक है। इसकी क्या होती है, वाणिज्य पैमाने पर जो है कृषि की जाती है। वाणिज्य पैमाने का मतलब इनकी बेचने के लिए, यानी कॉमर्शियल एग्रीकल्चर हो रही है इनके लिए, ठीक है। भारत हो गया, थाईलैंड, फिलीपींस में झींगा पालन, यानी जो झींगा पालन होती है उसका जो है कॉमर्शियल लेवल पे जो है काफ़ी जो है फेमस है भारत में, ठीक है। तो वही है कि भारत हो गया, थाईलैंड हो गया, फिलीपींस हो गया, वहाँ पे जो है झींगा पालन जो है वाणिज्य पैमाने पर अत्यधिक जो है प्रचलित है, ठीक है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। ओशियन जो सागरीय कृषि है बहुत ही महत्वपूर्ण होती है। क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि ये भविष्य में जो है खाद्य सुरक्षा को स्थापित करने में क्या करेगी, सहयोग करेगी, ठीक है। चलिए आगे इसी में एक टॉपिक हम देख लेते हैं, थोड़ा छोटा सा है, सागर पशुपालन यानी ओशियन रेंचिंग बोलते हैं इसको, ठीक है। तो कभी ये अलग से भी पूछा जा सकता है कि ओशियन रेंचिंग क्या होती है, तो आपको इसके बारे में पता होना चाहिए, ठीक है। तो ओशियन रेंचिंग ये इस टॉपिक से संबंधित नहीं है, लेकिन यहाँ पे हम इसको डिस्कस करेंगे क्योंकि कभी-कभी बोल देता है कि सागर पशुपालन पे टिप्पणी कीजिए, तो शॉर्ट नोट आ सकता है दस नंबर में, ठीक है। तो इसमें ओशियन रेंचिंग होती क्या है, देखो ओशियन रेंचिंग क्या होती है, इसमें जो है जो जंतु होते हैं उनका क्या कहते हैं, पालते हैं उसको और उसको बाद ट्रेन करते हैं, ठीक है। फिर उसका उसका लाभ कहाँ पे लेते हैं, जैसे मान लो कोई ए, ए, कोई भी गहरे भागों में अगर जाना है गोताखोर को, अगर उसको इंस्ट्रूमेंट चाहिए, औजार चाहिए, ठीक है, कोई भी सामान चाहिए तो मंगा सकता है। कोई भी एक मुसीबत होती है तो वहाँ पे उसका जो है रेस्क्यू ऑपरेशन में उसका इस्तेमाल किया जा सकता है, ठीक है, इन जानवरों को, यानी कि इनको ट्रेंड करके, ठीक है। तो वही है कि इसके अंतर्गत सागरीय जंतुओं का, जो सागर में पाए जाने जो जंतु होते हैं उनका जो पालन किया जाता है, ठीक है, और साथ में क्या किया जाता है, प्रशिक्षण दिया जाता है उनको, ठीक है। इस संबंध में क्या है, कई वैज्ञानिक शोध कार्य में लगे हैं, यानी कि काफी रिसर्च चल रहा है इस पर। जैसे फ्लोरिडा के, तो फ्लोरिडा जो अमेरिका में है कि मियामी शोध संस्थान में जो है सूस, तो सूस एक मछली की प्रजाति है, ठीक है, सूस को मानव द्वारा जो है निकाली गई आवाज को नकल करते पाया गया है, तो इस क्षेत्र में वो काफी कुछ रिसर्च कर रहे हैं, ठीक है। इसी प्रकार जो डॉल्फिन आपकी है, तो इसी प्रकार डॉल्फिन को अनेक प्रकार के जो है प्रशिक्षण दिए जा रहे हैं, जैसे सागर में गोताखोरों के औजार लाने व ले जाने, बचाव यानी रेस्क्यू ऑपरेशन में, ठीक है। कहीं कहीं क्या है, सूस को जल चरवाहे के रूप में प्रशिक्षित किया जा रहा है, यानी कि वो जैसे चरवाहा होता है क्या करता है, वो अन्य जानवरों को चराता है, ऐसे क्या जो सूस मछली है वो अन्य जो सागरीय जीव होंगे उनको चरवाहे की तरह यानी कि हाँकेगी, यानी कि उनको चरवाने चराने के लिए लेके जाएगा, फिर उसको लेकर के भी वापस आएगी, ठीक है, इस तरह समझिए आप, ठीक है। तो ये हो गई आपकी ओशियन रेंचिंग, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए ओशियन रेंचिंग होती क्या है। कभी कभी यूपीएससी क्या करती है, ऐसे क्वेश्चंस पूछ लेती है जो थोड़ा अलग होते हैं लेकिन इंपॉर्टेंट होते हैं, करंट करंट में होते हैं, ठीक है।
अब यहाँ पर अगर देखा जाए तो हमने जितना पढ़ा है उसमें उससे क्या निकला, कंक्लूजन क्या निकला, यानी सार क्या निकला हमारा। तो जो इससे क्या होगा, हमारी जो है भोजन सुरक्षा स्थापित होगी, ठीक है। दूसरा क्या होगा, हमें पशुचारा मिलेगा, ठीक है। तीसरा क्या होगा, सागरीय कृषि का विकास होगा, सागरीय पशुपालन को विकास विकसित किया जाएगा, औषधि मिलेगी, ठीक है, यानी कि बहुत सारी जो हैं औषधि जो बन सकती हैं महासागरों में पाए जाने वाले जीव से, ठीक है। और जैविक खाद यानी कि खाना मिलेगा हमको, ठीक है, अगर इन सब चीज़ों का विकास करते हैं हम, जैविक कृषि करते हैं अगर, ठीक है। तो ये हो गया, बहुत ही महत्वपूर्ण है आपका ये। आगे देख लेते हैं हम औषधि संसाधन, यानी कि हम सागरीय जो जीव होते हैं उनसे किस प्रकार की औषधि का निर्माण कर सकते हैं, ठीक है। तो औषधि संसाधन के रूप में देख लेते हैं। अभी हमने क्या देखा, खाद्य संसाधन, अब देखेंगे औषधि संसाधन के रूप में, ठीक है। तो सागरीय जीव यानी इसके अंदर पौधे व जंतु दोनों आएंगे, पादप भी आएगा और पौधे भी आएंगे। से क्या मिल सकता है, विटामिन मिल सकता है, वह विभिन्न रोगों के निवारण के लिए औषधि निर्माण के जो हैं प्रयास किए जा रहे हैं। जैसे कैंसर का इलाज हो गया, इलाज जो ला इलाज बीमारियां हैं उनके लिए जी दवाई दवाइयों का निर्माण के शोध किए जा रहे हैं, ठीक है। इस प्रकार क्या है, यह जैविक संसाधन मानव स्वास्थ्य में जो है महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर सकेगा, ठीक है। कॉड लीवर जो है, कॉड लीवर, ठीक है, मछली का तेल जिसको बोलते हैं, तो कॉड लीवर ऑयल का जो है शक्तिवर्धक में जो है उपयोग हो रहा है। तो आपको पता ही होगा, बहुत से लोग जो है इसको कॉड लीवर टैबलेट्स को खाते भी होंगे, ठीक है। अगला देख लेते हैं जैविक खाद, ठीक है। तो जैविक संसाधनों का उपयोग क्या है, जैविक खाद, ठीक है, के रूप में प्रभावी ढंग से जो है उपयोग किया जा रहा है। इसके द्वारा क्या होगी, जैविक खाद जो होगी, इसको ऐसे खाद को इस तरह से लिख लीजिएगा, खाद, ठीक है। खाद जो होती है फर्टिलाइजर होती है, ठीक है। तो यहाँ पर भी इसको सही कर लीजिएगा, खाद कर लीजिएगा। तो जो बायो फर्टिलाइजर होते हैं, तो बायो फर्टिलाइजर का सोर्स बन सकता है कहाँ से, महासागर से, ठीक है। तो हमें क्या हो सकता है, वहाँ से हम क्या प्राप्त कर सकते हैं, बायो फर्टिलाइजर प्राप्त कर सकते हैं। अब इससे होगा क्या, हम सस्टेनेबल एग्रीकल्चर कर सकते हैं। तो वही लिखा हुआ है, इसके द्वारा क्या होगा, समगति कृषि यानी कि सस्टेनेबल एग्रीकल्चर होगी, यानी कि या फिर बोल सकते हैं ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर हो सकती है, ठीक है, के उद्देश्य को प्राप्त किया जा सकता है, ठीक है। और यूएस में जो है सारगैसो सागर से जो प्राप्त घास है उससे उर्वरक बनाया जा रहा है। तो आपको आपने देखा होगा जो सारगैसो सी है वहाँ पे एक घास पाई जाती है, सारगैसो नाम की घास पाई जाती है, उससे क्या है यूएसए जो है क्या बना रहा है, फर्टिलाइजर बना रहा है, यानी कि खाद बना रहा है वो, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं खनिज संसाधन। तो खनिज संसाधन देख लेते हैं। तो हमने वहाँ पे देखा था कि ऐसे कुछ ऐसे खनिज होते हैं जो सागरीय जल में घुले होते हैं, वो देखेंगे। फिर देखेंगे जो मगन तट होता है और मगन ढाल वहाँ पे निक्षेपित होते हैं, वो खनिज देखेंगे। फिर देखेंगे जो गहरे महासागरीय भागों में निक्षेपित होते हैं वो देखेंगे। फिर क्या देखेंगे, जो महासागरीय तली के भीतर यानी कि अंदर जो है निक्षेपित हैं या फिर डिपॉजिट हैं उनको देखेंगे हम, ठीक है, या फिर पाए जाने वाले खनिजों को देखेंगे। तो पहला हम देखते हैं क्या, महासागरीय जल में घुले हुए, यानी जल में जो घुला हुआ खनिज है उसको हम देखेंगे। तो वही लिखा हुआ सागरीय जल में घुले हुए खनिज, इसमें कौन कौन से आते हैं? मैग्नीज हो गया आपका, सोना हो गया, जस्ता हो गया, नमक, नमक तो पता ही होगा आपको, ठीक है, तथा थोरियम आदि क्या है, घुले हुए रूप में पाए जाते हैं, ठीक है। एक अनुमान के अनुसार प्रति घन किलोमीटर सागर जल में इकतालीस दशमलव दो पाँच मिलियन टन ठोस पदार्थ जो है घुली अवस्था में जो है पाया जाता है। इसमें सबसे अधिक अनुपात किसका है? सोडियम तथा क्लोरीन का, यानी कि जो नमक है NaCl है उसका होता है, ठीक है। विश्व में जो अधिकतर नमक का उत्पादन कहाँ होता है? समुद्री जल के वाष्पीकरण द्वारा होता है। जैसे गुजरात हो गया तो वहाँ पे क्या करते हैं, गुजरात में जो तटीय क्षेत्र है तो वहाँ पे जो महासागर का जल है, जो अरब सागर का, उसके जल को इकट्ठा करते हैं, फिर उसको क्या करते हैं, वाष्पीकृत करते हैं सूर्य के प्रकाश में, और जो पानी इवेपोरेट हो जाता है और नमक नमक बच जाता है, ठीक है। तो ऐसे नमक का उत्पादन होता है। एक अनुमान के मुताबिक जो है समस्त सागरी जल में जो है पाँच मिलियन टन सोना है, ठीक है। तो अगर आपको ये पत, याद नहीं रहता है कि कितने मिलियन टन है तो कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, बस आप ये लिख दीजिएगा सागरी जल में जो घुले हुए खनिज होते हैं कौन कौन से होते हैं, मैग्नीज है, सोना है, जस्ता है, नमक है, थोरियम है, इत्यादि करके लिख सकते हैं, ठीक है। वहाँ पे आप मात्रा लिखने की कोई भी जरूरत नहीं है क्योंकि याद नहीं रहेगा आपको, ठीक है। और लेकिन वही जो अभी जो वर्तमान समय में जो टेक्निक है, सोना तो आपको अनुमान है कि पाँच मिलियन टन सोना जो है घुला हुआ है पानी में, लेकिन जो है अभी तक जो है सागरी जल से जो है सोना निकालने की जो विधि है वो बहुत ही महंगी है, यानी कि जितना उसको लागत आएगी उसको निकालने में उतने में तो बहुत ही सोना मिल जाएगा, आप खरीद सकते हो बाहर, ठीक है। यानी कि अभी ये कॉमर्शियल लेवल पर उत्पादन करना आर्थिक रूप से सही नहीं होगा, ठीक है। लेकिन भविष्य में जो है अगर टेक्नोलॉजी बदलेगी तो हो सकता है भविष्य में जो हम घुले हुए सोने को निकाल सकें पानी से, ठीक है। तो वही लिखा हुआ है कि सोना प्राप्त करना जो है तकनीकी आधार पर तथा लागत के आधार पर जो है अभी तक अनार्थिक है, यानी कि उसका कोई फ़ायदा नहीं है, यानी कि उसका हम कॉमर्शियल इस्तेमाल अभी नहीं कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब आगे देख लेते हैं, आगे क्या है आपका है जो महाद्वीपीय मगन तट होते हैं, ठीक है। जो महाद्वीपीय मगन तट हैं यानी कॉन्टिनेंटल सेल्फ हो गए और कॉन्टिनेंटल स्लोप, तो वहाँ पे जो निक्षेपित खनिज हैं उनके बारे में देख लेते हैं। तो कभी-कभी सीधे-सीधे क्वेश्चन पूछ लेता है कि महाद्वीपीय मग्न तट तथा ढालों पर निक्षेपित खनिजों के बारे में बताइए, तो इस पर भी टिप्पणी आ सकती है अलग से क्वेश्चन, तो अगर आएगा तो उसको आप लिख, लिख लेने में सक्षम हो जाएंगे, ठीक है। तो वही है, इसकी, इसके अंतर्गत क्या आएगा, मुख्य रूप से कौन से पाए जाते हैं, जिरकन पाया जाता है, मोनोजाइट पाया जाता है, मैग्नेटाइट पाया जाता है, सोना है, हीरा है, प्लेटिनम है, ठीक है, सल्फर तथा फास्फोराइट इत्यादि जो है प्रमुख खनिज हैं, ठीक है। जिरकन जो है मुख्यतः भारत में, यूएसए में, ब्राजील, श्रीलंका तथा ऑस्ट्रेलिया के मग्न तट पर पाया जाता है, ठीक है।
विश्व का जो है नब्बे परसेंट जो है मोनाजाइट जो केरल के तट पर पाया जाता है, ये तो आपको पता भी होगा, पीटी में पढ़ा भी होगा बहुत बार, ठीक है। विश्व का जो है ट्वेंटी नाइन परसेंट जो है रुटाइल, तो रुटाइल पदार्थ है वो कहाँ मिलता है? मुख्य रूप से ऑस्ट्रेलिया के जो है तटीय भागों में पाया जाता है। यह क्या है? टिटेनियम डाइऑक्साइड है, यानी कि रुटाइल क्या होता है, उससे क्या बनता है? टिटेनियम डाइऑक्साइड निकलता है, ठीक है। और जिसका उपयोग कहाँ पे होता है? वेल्डिंग किए गए जो छड़ होते हैं उन पे कोटिंग के लिए किया जाता है, यानी जो वेल्डिंग वाले छड़ होते हैं उन पे कोटिंग के लिए किया जाता है। अब देख लेते हैं मैग्नेटाइट खनिज जो है मुख्यतः कहाँ मिलता है? परिप्रशांत मेखला के सहारे, यानी जो परिप्रशांत मेखला है उसके सहारे जो है ज्वालामुखी चट्टानों में मुख्य रूप से ये पाया जाता है। जापान तट के पास जो है 36 मिलियन टन जो है मैग्नेटाइट लोहे का भंडार है। तो अगर आपको ये याद नहीं रहेगा कि कितना मात्रा में पाया जा रहा है तो उससे कोई घबराने की दिक्कत जरूरत नहीं है, क्योंकि ये किसी को याद नहीं होगा, क्योंकि इतना याद रखना मुश्किल हो जाता है, ठीक है, कि कहाँ पे कितनी मात्रा में क्या पाया जा रहा है। अब बस आप ये लिख दीजिएगा कि ये, ये मिलता है बस केवल, ठीक है, आपको मात्रा लिखने की जरूरत नहीं है। फिर कैसिटेराइट जो आपका है टिन का खनिज, यानी टिन की कहाँ से प्राप्त होता है? कैसिटेराइट से। ये अयस्क है कैसिटेराइट, उससे क्या मिलता है? टिन मिलता है। इसके भंडार कहाँ मिलते हैं आपके? थाईलैंड हो गया आपका, मलेशिया हो गया, ठीक है, तो थाईलैंड हो गया, मलेशिया हो गया, इंडोनेशिया के सागर के तटीय भागों में प्राप्त होते हैं, ठीक है। सोने के जमाव कहाँ पे मिलते हैं? तो अलास्का जो हो गया यूएसए का क्षेत्र है, कैलिफोर्निया हो गया, चिली है, दक्षिणी अफ्रीका है, वह ऑस्ट्रेलिया में जो सागरिक क्षेत्र है यानी मगन तट है वहाँ पे ये पाए जाते हैं, ठीक है। फिर फास्फोराइट, जिसका उपयोग क्या होता है? फास्फोरक जो फर्टिलाइजर होता है उसके निर्माण में किया जाता है। तो फास्फोराइट जो है कहाँ मिलता है? इसके लगभग जो है अनुमान है कि 50 मिलियन टन जो है निक्षेपित होने का अनुमान है। और ये मुख्य रूप से यूएसए के कैलिफोर्निया क्षेत्र हो गया, मैक्सिको हो गया, पेरू हो गया, जापान हो गया, दक्षिणी अफ्रीका के मग्न तट पर ये पाया जाता है, यानी निक्षेपित है। तो ये हो गया आपके जो मगन तट और मगन ढाल पे जो है निक्षेपित पदार्थ होते हैं, ठीक है, संसाधन जो हैं, ठीक है। चलिए अब आगे हम देखेंगे कौन से गहरे सागरी भागों में जो पाए जाते हैं। तो गहरे सागरी भागों में देख लेते हैं कि कौन कौन से पाए जाते हैं और कहाँ कहाँ पाए जाते हैं। तो गहरे सागरी भागों में जो है खनिजों में सर्वाधिक महत्वपूर्ण कौन सा है? मैग्नीज पिंड, इसको बोलते हैं, इंग्लिश में बोलते हैं मैग्नीज नोड्यूल्स, ठीक है। तो मैग्नीज पिंड हैं या फिर मैग्नीज नोड्यूल्स भी बोलते हैं, तो ये गहरे सागरी भागों में पाए जाते हैं, ठीक है। मैग्नीज पिंडों में कई प्रकार के पिंड मिलते हैं, जैसे Mg यानी मैग्नीशियम हो गया, आयरन हो गया, कोबाल्ट हो गया, निकिल हो गया, लेड हो गया और जस्ता हो गया। ये सारे जो हैं मैग्नीज पिंडों में मिलते हैं। इनका खनन क्या है? खर्चीला है और व्यवसाय मतलब खर्चीला व्यवसाय होने के कारण बहुत अभी यानी कि जो टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजी हमारे पास है, टेक्निक है इसको निकालने की, वो बहुत ही महंगी पड़ती है, ठीक है, इसीलिए जो है हम अभी नहीं निकाल रहे हैं, ठीक है, इसीलिए जो है विकसित नहीं हो पाया है ये व्यवसाय। किंतु प्रायोगिक तौर पे जो है इसका खनन भारत, यूएसए, रूस कर रहा है, यानी कि जो है मॉडल लेवल पे जो है अभी इसका जो है खनन हम कर चुके हैं, रूस कर चुका है, यूएसए कर चुका है, साथ में भारत भी कर चुका है, ठीक है। लेकिन जो है अभी जो है व्यावसायिक स्तर पे जो है इसका उत्पादन संभव नहीं हो पाया है, क्योंकि बहुत ही खर्चीला है ये, ठीक है। अब हम अगला देख लेंगे क्या, अगला जो हमने देखा था कि सागरी तली के खनिज, यानी सागर जो तल है उसके भीतर जो पाए जाने वाले हैं, ठीक है। तो यह मुख्यतः क्या है, तली की निचली संरचनाओं में पाया जाता है, ठीक है। जो तल है आपका तो उसकी निचली संरचनाओं में पाया जाता है। इनमें से क्या है, मुख्यतः जो है खनिज तेल मिलता है, ठीक है, तथा प्राकृतिक गैस मिलती है, यानी कि पेट्रोल वगैरह हो गया, डीजल हो गया, ये जो खनिज तेल होता है यानी कि पेट्रोलियम उत्पाद मिलते हैं और प्राकृतिक गैस मिलती है, ठीक है। इनका जो है दोहन भी किया जा रहा है, ठीक है। सागरों से जो है प्राप्त किए जाने वाली सभी खनिज संसाधनों का 90% जो है भाग वो क्या है, खनिज तेल तथा प्राकृतिक गैस के रूप में ही प्राप्त होता है, ठीक है। खनिज तेल तथा प्राकृतिक गैस मुख्यतः क्या है, मैक्सिको की खाड़ी वाला एरिया हो गया, फारस की खाड़ी हो गया, उत्तरी सागर हो गया, उत्तरी अलास्का हो गया, दक्षिणी कैलिफोर्निया का तट हो गया, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया का तटीय भाग हो गया। भारत में जो है कौन कौन से हैं, मुंबई हाई है, आपने पढ़ा भी होगा पीटी के लिए, भसीम एक जगह है वो भी बहुत फेमस है, ठीक है, मुंबई के पास ही है, आलिया बेट है, कावेरी हो गया तथा केजी बेसिन हो गया, ठीक है, यानी केजी का मतलब कृष्णा गोदावरी बेसिन। तो आपको ये भारत के भी क्षेत्र आपको पता होने चाहिए और ये आपके जो विश्व लेवल पे है वो भी आपको पता होना चाहिए, क्योंकि आपने देखा होगा यूपीएससी के सामान्य अध्ययन पेपर में टॉपिक भी दे रखा है कि विश्व में जो पाए जाने वाले जो प्रमुख जो हैं संसाधन हैं, खनिज तेल वगैरह के हैं, उनका लोकेशन आपको पता होना चाहिए। तो आपके जो मुख्य मुख्य जो हैं, जैसे मैक्सिको की खाड़ी हो गया, फारस की खाड़ी हो गया, उत्तरी सागर हो गया, उत्तरी अलास्का हो गया, दक्षिणी कैलिफोर्निया तट हो गया, ऑस्ट्रेलिया का तटीय भाग हो गया, भारत में जो है कुछ क्षेत्र हैं उनके नाम आपको याद होने चाहिए, क्योंकि इस पर प्रश्न कभी भी पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं। आगे क्या है आपका, अगला देखा था हमने क्या, सागरीय ऊर्जा संसाधन, जो तीसरा वर्ग था क्या था कि सागरीय ऊर्जा संसाधन, सागरों से बनने वाली कौन कौन सी ऊर्जा है। तो पहली कौन सी है आपकी ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा, टाइडल एनर्जी इंग्लिश में बोलते हैं इसको, है, ठीक है। तो ज्वारीय ऊर्जा, तो सागरीय भागों में ज्वार भाटा के प्रभाव में जल तल में क्या होता है, परिवर्तन आता है, यानी कि जब ऊंचा हो जाएगा जल का तल तो क्या बोलते हैं, ज्वार आता है, जब नीचा हो जाता है तो क्या बोलते हैं, भाटा बोलते हैं, ठीक है। तो ज्वार का मतलब क्या हो गया, ऊंचा तल हो गया, जैसे मान लो ये ज्वार आ गया और ये आपका क्या है, जो सी लेवल हो गया, और ये आ गया आपका भाटा। तो ये ज्वार हो गया, ये सी लेवल हो गया आपका, और ये आपका हो गया भाटा, ठीक है। तो अब ऐसी स्थिति में क्या होगा, जल को क्या करते हैं, इसमें इकट्ठा किया जाता है और जब भाटा आता है तो जल को जल को छोड़ा जाता है, जिससे क्या होता है, टरबाइन घूमते हैं फिर, ठीक है। तो ज्वार और भाटा से जो है एनर्जी जो है प्रोड्यूस होती है। तो वही लिखा है बिजली उत्पादन के लिए पाँच मीटर का जो है न्यूनतम ज्वार भाटा में अंतर होना चाहिए, यानी कि इनके बीच जो कम से कम जो ऊंचाई होनी चाहिए भाटा और ज्वार के बीच में पाँच मीटर का अंतर होना चाहिए, तभी जो हम उसका इस्तेमाल ज्वारी ऊर्जा के उत्पादन में कर सकते हैं, ठीक है। विश्व के जो अनेक भागों में क्या है, ज्वारी ऊर्जा उत्पादन क्या है, कार्यशील है। फंडी की खाड़ी, ठीक है, तो फंडी की खाड़ी में सबसे बड़ा ज्वारी ऊर्जा केंद्र जो है स्थापित किया गया है, ठीक है। भारत में लगभग क्या है, आठ हजार से नौ हजार मेगावाट ज्वारी ऊर्जा की संभावना है। क्यों? क्योंकि भारत का जो है सात हजार किलोमीटर से लंबा जो है तटीय क्षेत्र है, इसलिए संभावना है। कच्छ का जो है तटीय क्षेत्र हो गया, खंबात की खाड़ी हो गई, सुंदरवन का डेल्टा हो गया, अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह हो गया, ठीक है। ये जो है प्रमुख जो है संभावित क्षेत्र हैं, यहाँ पे जो है सबसे अधिक संभावना है ज्वारी ऊर्जा उत्पादन के, और कुछ जो है प्रायोगिक रूप से जो है लगाए गए भी हैं प्लांट जिससे उत्पादन हो भी रहा है, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं, अगली ऊर्जा कौन सी थी हमने देखी थी वहां पे, ज्वारी ऊर्जा, ठीक है। तो तरंग ऊर्जा, सॉरी, तो दूसरा देख लेते हैं तरंग ऊर्जा। तो आपको पता है कि जो महासागर का जल होता है वो गतिशील रहता है, यानी कि उसमें जो है तरंगे उत्पन्न होती रहती हैं। ऐसे ऐसे आप देखेंगे कभी तो ऐसे ऐसे जल ऊपर नीचे एक ही स्थान पे होता रहता है, ठीक है। तो इससे क्या होती है, जो तरंग ऊर्जा का निर्माण होता है। अगर आपको देखना है कि तरंग ऊर्जा कैसे बनती है तो यूट्यूब पे सर्च करेंगे ओशियन वेव एनर्जी, तो तुरंत आपको वीडियोस पे दिखा देंगे, एनिमेट होकर के दिखाए जाएंगे कि कैसे बन सकती है, ठीक है। तो आप वहाँ पे देख लेंगे तो एक बार तो आपको अच्छे से समझ में आ भी जाएगा। तो वही लिखा हुआ, सागरी लहरों में क्या है, असीमित मात्रा में ऊर्जा निहित है, ठीक है, परंतु इसका विकास नहीं हो सका है। भारत में जो है विजिनजाम जगह के एक है केरल में, ठीक है, वहां पे जो है इसके लिए जो है प्रायोगिक रूप से जो है चलाया जा रहा है। तो वही लिखा है विजिनजाम केरल में तरंग ऊर्जा मॉडल बनाया गया है। भारत में जो है पचास हजार मेगावाट की क्षमता है। अगर यानी कि कभी भविष्य में अगर हम इस तरंग ऊर्जा का विकास कर लेते हैं अच्छे से, तो हमारे यहाँ जो है पचास हजार मेगावाट जो है ऊर्जा उत्पादन की क्षमता है। कहाँ से? तरंग ऊर्जा से, ठीक है। अगली देख लेते हैं कौन सी ऊर्जा है आपकी, ओटेक। ओटेक का मतलब अभी बताया था हमने क्या, ओशियन थर्मल एनर्जी कन्वर्जेंस। अब इसमें होता क्या है, पहली बात तो ये ऊर्जा केवल जो है उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में ही मिलेगी, यानी कि जो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में स्थित महासागर हैं वहीं पर ये ऊर्जा का उत्पादन संभव है, ठीक है। इसमें होता क्या है, आपको पता है ऊपर का सरफेस का तापमान अधिक होगा, ठीक है, और जो नीचे का तापमान है सरफेस उसका तापमान कम होगा, ठीक है। तो इसी तापमान में अंतर का इस्तेमाल करते हुए जो है इस ऊर्जा का उत्पादन किया जाता है, ठीक है। तो इसमें क्या करते हैं मुख्य रूप से, यह केवल वही लिखेंगे, यह केवल जो है उष्णकटिबंधीय यानी कि कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच में मिलेगा, जो महासागर पाए जाते हैं वहीं पे ये उत्पादन संभव है, ठीक है। यह केवल जो है उष्णकटिबंधीय महासागरों में ही संभव है, जहां पर सागरीय सतह यानी सागर के सरफेस का तथा गह-, गहराई में तापांतर कितना होना चाहिए, 22 डिग्री सेंटीग्रेड होना चाहिए। यानी कि दोनों के तापमान में अंतर यानी ऊपर यानी सतह का मान लो तापमान 26 डिग्री है, ठीक है, और स-, नीचे अगर मान लो 24 या फिर आप मान लो 24 मान लेते हैं, नहीं 24 नहीं 2 मान लेते हैं, 4 मान लेते हैं, 4 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है, 4 डिग्री सेंटीग्रेड होगा तब हो सकता है, क्योंकि दोनों का अंतर कितना हो जाएगा, 26 में से 4 घटाएंगे कितना बचेगा, 22 बचेगा ना। तो अंतर यानी दोनों का अंतर कितना होना चाहिए, 22 होना चाहिए कम से कम, ठीक है। और इस विधि में होता क्या है, इस विधि में अमोनिया गैस होती है, ठीक है, तो उसका क्या करते हैं सर, एक तंत्र में उसको क्या करते हैं, परिसंचरण कराया जाता है, यानी कि उसको सर्कुलेट करते हैं, ठीक है, उसको प्रवाहित करते हैं एक नली में, ठीक है, जिससे क्या होता है वो लिक्विड फॉर्म में रहेगी और कभी गैस फॉर्म में रहेगी, ठीक है। तो वही लिखा हुआ है, परिसंचरण करते हैं। सतह भागों में क्या होगा, अधिक तापमान के कारण क्या होगा, गैसीय अवस्था में आ जाएगी, ठीक है, जबकि गहराई में क्या हो जाएगा, कम तापमान की वजह से क्या होगा, ये द्रव अवस्था में रहती है, ठीक है, और जिससे क्या होगी, ओटेक एनर्जी प्रोड्यूस होगी, यानी कि ocean thermal energy convergence produce होती है, ठीक है। भारत में अगर बात करें तो तमिलनाडु सरकार व यूएसए की जो गवर्नमेंट है वहाँ की एक कंपनी है सी सोलर पावर कॉरपोरेशन के, उनके दोनों के सहयोग से, यानी कि दोनों लोग जो हैं इसके सहयोग से जो है मिल करके 6 प्लांट जो हैं ओटेक के जो हैं निर्माण कर रहे हैं, किए जा रहे हैं, यानी कि प्रोसेस में चल रहे हैं, ठीक है। तो अभी जो है विकास की अवस्था में है ये एनर्जी, ठीक है। अगर भविष्य में बन जाती है तो इससे काफ़ी ऊर्जा बनने की संभावना हो जाएगी, ठीक है। अगला जो आखिरी आपका है क्या, मीथेन हाइड्रेट, तो ये भी आपका एक ऊर्जा का स्रोत है और इस पे आपसे कभी-कभी टिप्पणी करने के लिए बोल सकता है, यानी कि इसके, इस पे शॉर्ट नोट भी पूछ सकता है। तो मीथेन हाइड्रेट क्या होता है आपको पता होना चाहिए, ठीक है, इस पे भी शॉर्ट नोट आ सकता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है यूपीएससी की दृष्टि से, ठीक है। तो यह एक प्रकार का क्या है, बर्फीला मिश्रण है, ठीक है, जिसमें पानी के 6 अणु होते हैं, यानी कि 6, यानी कि सिक्स एच टू ओ होगा, सिक्स एच टू ओ, ठीक है। तो पानी के 6 अणु होते हैं और मीथेन गैस का एक अणु, ठीक है। मीथेन गैस मतलब सी एच फोर, तो C H four dot six H two O, ठीक है, ये इसका फॉर्मूला हो गया मीथेन हाइड्रेट का। यानी कि ये होती क्या है, मीथेन जो होती है जो बहुत ही कम तापमान पर सागरीय भागों में जम जाती है वो, और पानी के अणु से जो है वो रिएक्ट कर लेती है, यानी कि उसके साथ बॉन्डिंग कर लेती है, तब मीथेन हाइड्रेट का क्या होता है, निर्माण होता है। ठीक है, तो गहरे भागों में मिलेगी ये, ठीक है, ठंडे और गहरे भागों में। तो वही लिखा हुआ है कि छः अणु जो होते हैं मीथेन पानी के और एक अणु जो होता है मीथेन गैस का के साथ बॉन्डिंग कर लेता है, बंधन बनाता है। ठीक है, इसका निर्माण क्या है, समुद्री भाग में 300 मीटर की गहराई के बाद कम तापमान व उच्च दाब, यानी कि हाई जैसे गहराई में जाएंगे तो तापमान में कमी आएगी और साथ में दबाव बढ़ेगा। ठीक है, तो हाई प्रेशर होगा और लो टेम्परेचर की विशिष्ट पर्यावरणीय दशाओं में होता है। ठीक है, इसका निर्माण आपको पता चलेगा कैसे बनती है ये। ठीक है, यह भंडार अधिक गहराई पर क्या होता है, सीमेंटेड रूप में पाई जाती है। ठीक है, इन्हें निकाल कर सतह पर लाने पर हाइड्रेट का क्या होता है, विघटन होता है और मीथेन गैस अलग हो जाती है। ठीक है, इनके विषय में जानकारी जो है कब मिली थी, 1930 में ही थी। ठीक है, लेकिन रूस के साइबेरिया गैस फील्ड में जो है पहली बार जो है इनको वास्तविक रूप में देखा गया था तथा व्यापारिक पैमाने पर इनका उत्पादन करने वाला देश कौन है, रूस है। यानी कि रूस ने जो है इसको कॉमर्शियल रूप से जो है प्रोडक्शन इसका स्टार्ट किया है। ठीक है, चलिए देख लेते हैं भारत ने इसमें क्या किया है। तो भारत जो, भारत की एक कंपनी है ONGC, ठीक है, तो भारत की जो ONGC जो कंपनी है उसके अनुसार जो है बीस हज़ार मिलियन क्यूबिक मीटर मीथेन के भंडार हैं। ठीक है, तो उसका अनुमान है कि भारत की जो क्षेत्र है वहाँ पर कितना मिल सकता है, बीस हज़ार मिलियन क्यूबिक मीटर मीथेन के भंडार हैं। और गेल के अनुसार जो गेल कंपनी है भारत की, उसके अनुसार जो गोवा के तट के पास है कितना मिलता है, अनुमान है 1900 मिलियन क्यूबिक मीट्रिक मीथेन के भंडार हैं। ठीक है, क्यूबिक मीटर मीथेन के भंडार हैं, सॉरी। इनकी कुल क्षमता कितनी है, 12.5 मिलियन बैरल तेल के समकक्ष, यानी कि जितना तेल 12.5 मिलियन बैरल तेल को जला करके ऊर्जा मिलेगी उतनी ऊर्जा इससे मिल सकती है मीथेन हाइड्रेट से। ठीक है, तो ये हो गया आपका मीथेन हाइड्रेट। तो अगर आपको मात्रा नहीं याद रखनी तो मत याद रखिए, बस ये लिख देना कि ONGC ने इतना और तथा गेल के अनुसार जो है भारत में जो है काफ़ी मात्रा में जो है मीथेन हाइड्रेट जो है मिलने की संभावना जताई है, ऐसे भी लिख सकते हैं आप हैं। ठीक है, तो ये रहा आपका आज का टॉपिक, बहुत ही महत्वपूर्ण था और यूपीएससी की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण, क्योंकि यूपीएससी ऐसे क्वेश्चन पूछता भी है। ठीक है, और साथ में आप देख रहे होंगे यूपी पीसीएस भी है और बीपीएससी भी है, अपना एग्जाम का पैटर्न चेंज कर रहे हैं, तो हो सकता है इन एग्जामों में भी ऐसे क्वेश्चन ज़्यादा पूछे आए। ठीक है, तो आप अपना एक नोट जरूर तैयार करके रखिएगा।
ताकि अगर एग्ज़ाम हॉल में अगर आपका क्वेश्चन आए तो छूटे ना और आप अच्छे से अपना जो है आंसर लिख सकें, ठीक है। तो चलिए फिर आज का वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगर वीडियो आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक करिएगा, साथ में दोस्तों के शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। और अगर आप हमारे GEOGRAPHY OPTIONAL के पेड ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो आप हमें इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। नंबर है आपका डबल एट सिक्स ज़ीरो, ठीक है, double five eight five three zero, ठीक है। तो आप इस पर व्हाट्सअप कर सकते हैं या फिर कॉल करके भी सारी जानकारी ले सकते हैं। पेड ग्रुप में क्या होगा, आपको GEOGRAPHY OPTIONAL का पूरा कोर्स कराया जाएगा, कंप्लीट कराया जाएगा, साथ में जो है इसकी जो है नोट्स की पीडीएफ भी आपको मिलेंगी और पर्सनल गाइडेंस के साथ साथ जो है एग्ज़ाम आपके मेंस के एग्ज़ाम से पहले जो है आपकी GEOGRAPHY OPTIONAL की TEST SERIES भी कराई जाएगी, ठीक है, जिससे आपका जो है तैयारी बहुत ही बेहतर हो जाएगी। और अगर आप अपना ऑप्शनल अच्छा करते हैं तो आपके जो है सिलेक्शन के चांसेस भी बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाते हैं। चलिए फिर मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।